नमस्पार एक वार फिर आपका स्वागत है डीवी नियूस में चंदरियान 3 के चांद पर उतरनी का इंतजार पूरा देश कर रहा है लेकिन इस बीच ऑस्टेलिया के एक सुदूर समुद्री तट पर गुंबद के आकार की एक रहस मय वस्टू बह कर आई है जिसे लेकर तरह तरह की अटकलें लगाई जा रही है ऐसा माना जा रहा है कि यह है 20 साल पुराने भारतिय रॉकेट का एक तुकड़ा हो सकती है जिसका इस्तमाल उपग्रह प्रक्षेपन के लिए किया गया था गुंबद के आकार की यह वस्टू पर्थ से लगबग 250 किलो मीटर उत्तर में ग्रीन हैड समुद्री तट पर पाई गई है भारतिय अंतरिक्ष अनुसंधान संगतन के सूत्रों ने आस्ट्रेलिया अंतरिक्ष एजंसी से अपचारिक संचार प्राप्थ होनी की पुस्टी की लेकिन उन्होंने संबंद में कोई भी विवरण नहीं दिया है विचितर दिखने वाली इस वस्तु को अंतरिक्ष कच्रे का तुकड़ा घोशत कर दिया गया है जबकि आस्ट्रेलिया अंतरिक्ष एजंसी सहित राफ्ट या एजंसी या इस वस्तु का विशलेचन कर रही है पर्षिमी ऑस्ट्रेलिया पुलिस के एक बयान में कहा गया है कि इस समय यह माना जाता है कि वस्तु अंत्रिक्ष का कच्रा है वहीं एक अंत्रिक्ष विशेश अग्य का कहना है कि यह वस्तु 20 साल पुराने भार्टिय रॉकेट का एक तुकड़ा हो सकती है